नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है और हिंदी साहित्य के जगत में आपका स्वागत है। यूजीसी नेट की तैयारी करने वाले हिंदी से जुड़े विद्यार्थियों के लिए यह कहानी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा भी हिंदी साहित्य या हिंदी से आप कहीं भी जुड़े हैं और किसी भी एग्जाम में आता है तो वहाँ पे आपको यह मददगार साबित होगा कि एक टोकरी भर मिट्टी किस लेखक की कहानी है, तो इसका सही आंसर है माधवराव सप्रे और यह 1901 की रचना है। कहीं कहीं 1900 भी मिलता है तो 1901 आपका प्रमाणिक है। तो इस प्रकार से यह रचना है। आइए इसका अध्ययन करते हैं और कहानी में आपका इंटरेस्ट है और हिंदी में आपका इंटरेस्ट है तो आपके लिए यह महत्वपूर्ण है, विशेषकर यूजीसी नेट के लिए, क्योंकि उसके सिलेबस में लगा हुआ है। बहुत छोटी सी कहानी है, आइए इसको पढ़ते हैं। बहुत जल्दी ख़त्म होगा, बहुत ही छोटी है, एक ही पेज की है। चलिए शुरू करते हैं। याद रखिए, एक टोकरी भर मिट्टी 1901, लेखक माधवराव सप्रे, वाचन सर अवनीश। किसी श्रीमान जमींदार के महल के पास एक गरीब अनाथ विधवा की झोपड़ी थी। जमींदार साहब को अपने महल का हाथा उस झोपड़ी तक बढ़ाने की इच्छा हुई। मतलब जमींदार चाहते थे कि मैं अपनी जो है आगे का अपना बरामदा, अपना जगह झोपड़ी तक पहुंचा दूं, बाउंड्री वहां तक कर लूं। विधवा से तो उनकी इच्छा हुई, विधवा से बहुतेरा कहा, विधवा थी वो जो बुढ़िया थी, एक सामने विधवा थी, तो विधवा से बहुतेरा कहा अपनी झोपड़ी हटा ले, पर वह तो कई ज़माने से वहीं बसी थी। मतलब कि कोई अपनी अपने घर में बसा है, भले ही वो झोपड़ी हो, आप छोड़ने के लिए कहेंगे तो नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि वहाँ से उसको प्रेम हो जाता है। तो जब उसने कहा कि कई ज़माने से वहाँ बसी थी, उसका प्रिय पति और इकलौता पुत्र भी उसी झोपड़ी में मर गया था। जो वह विधवा थी तो उसका पति भी वहीं मरा था झोपड़ी में, और उसका इकलौता पुत्र भी उसी झोपड़ी में मर गया था। पतोहू भी एक पाँच बरस की कन्या को छोड़कर चल बसी थी। जो उसको पतोहू थी यानी बेटे की पत्नी, वह भी एक पाँच बरस की छोटी कन्या यानी उसकी जो पोती थी उसको छोड़ के चल बसी थी। सब लोग मर गए थे, बस वहीं बच्चे थी। आ, उसका बेटा मर गया, उसकी बहू मर गई, उसके पति मर गए, बची केवल उसकी पोती। अब यहीं उसकी पोती इस वृद्धाकाल में एकमात्र आधार थी। जब उसे अपनी पूर्व स्थिति की याद आ जाती तो मारे दुख के फूट फूट रोने लगती। मतलब कि जब पुरानी बातें याद करती कि कोई नहीं है तब उसको आ, कैसे कैसे मृत्यु हुई सबकी, तो रोने लगती थी। और जब से उसने अपने श्रीमान पड़ोसी की इच्छा का हाल सुना तब से वह मृत प्राय हो गई है। कि जमींदार की बात सुनी जब से कि यह बढ़ाना चाहते हैं, झोपड़ी हटाना चाहते हैं। उस झोपड़ी में उसका मन लग गया था, बिना मरे वहाँ से वह निकलना नहीं चाहती थी। श्रीमान के सब प्रयत्न निष्फल हुए, तब वे अपनी जमींदारी चाल चलने लगे। बाल की खाल निकालने वाले वकीलों की थैली गर्म कर उन्होंने अदालत से झोपड़ी पर अपना कब्जा करा लिया और विधवा को वहाँ से निकाल दिया। बेचारी अनाथ तो थी ही, पास पड़ोस में कहीं जाकर रहने लगी।
एक दिन श्रीमान उस झोपड़ी के आसपास टहल रहे थे और लोगों को काम बतला रहे थे कि वह विधवा हाथ में एक टोकरी लेकर वहाँ पहुँची। श्रीमान ने उसको देखते ही अपने नौकरों से कहा कि उसे यहाँ से हटा दो। पर वह गिड़गिड़ा कर बोली, महाराज, अब तो यह झोपड़ी तुम्हारी ही हो गई है, मैं उसे लेने नहीं आई हूँ। महाराज क्षमा करे तो एक विनती है। जमींदार साहब के सिर हिलाने पर उसने कहा, जब से यह झोपड़ी छूटी है तब से मेरी पोती ने खाना पीना छोड़ दिया है। मैंने बहुत कुछ समझाया पर वह नहीं मानती, किसी का एक नहीं सुनती। यही कहा करती है कि अपने घर चल, वह रोटी खाऊँगी, तब वहाँ रोटी खाऊँगी। अब मैंने सोचा कि इस झोपड़ी में से एक टोकरी भर मिट्टी लेकर उसी का चूल्हा बनाकर रोटी पकाऊँगी, इससे भरोसा है कि वह रोटी खाने लगेगी। महाराज कृपा करके आज्ञा दीजिए, इस टोकरी में मिट्टी ले आऊँ। श्रीमान ने आज्ञा दे दी। एक टोकरी भर मिट्टी इसीलिए इसका शीर्षक है, क्योंकि वह विधवा एक टोकरी भर मिट्टी चाहती थी पुराने झोपड़ी वाले घर से। विधवा झोपड़ी के भीतर गई। वहां जाते उसने पुरानी बातों का स्मरण हुआ और उसकी आंखों से आंसू की धारा बहने लगी। अपने आंतरिक दुख को किसी तरह संभाल कर उसने अपनी टोकरी मिट्टी से भर ली और हाथ से उठाकर बाहर ले आई। फिर हाथ जोड़कर श्रीमान से प्रार्थना करने लगे, महाराज कृपया करके इस टोकरी को जरा हाथ लगाइए, जिससे कि मैं उसे अपने सिर पर धर लूँ। जमींदार साहब पहले तो बहुत नाराज हुए, पर जब वह बार बार हाथ जोड़ने लगी और पैरों पर गिरने लगी तो उनके मन में कुछ दया आ गई। किसी नौकर से न कहकर अपने आप ही स्वयं टोकरी उठाने आगे बढ़े। ज्यों ही टोकरी को हाथ लगाकर ऊपर उठाने लगे, त्यों ही देखा कि यह काम उसकी शक्ति के बाहर है, उनकी शक्ति के बाहर है। फिर तो उन्होंने अपनी सब ताकत लगाकर टोकरी को उठाना चाहा, पर जिस स्थान पर टोकरी रखी थी वहाँ से एक हाथ भी ऊंची न हुई। वह लज्जित होकर कहने लगे, नहीं, यह टोकरी हमसे न उठाई जाएगी। यह सुनकर विधवा ने कहा, महाराज नाराज ना हो, आपसे एक टोकरी भर मिट्टी नहीं उठाई जाती और इस झोपड़ी में तो हजारों टोकरियां मिट्टी पड़ी हैं, उसका भार आप जन्म भर क्यों उठा सकेंगे, कैसे उठा पाएंगे? आप ही इस बात पर विचार कीजिए। जमींदार साहब धन मत से गर्वित, मतलब कि धन और अपने अमीरी में आ, क्या हो गए थे कि गर्वित थे, मतलब कि उनको घमंड हो गया था, अपना कर्तव्य भूल गए थे। पर विधवा के उपर्युक्त वचन सुनते ही उनकी आंखें खुल गई। कृत कर्म का पश्चाताप उन्होंने किया। पश्चाताप कर उन्होंने विधवा से क्षमा मांगी और उसकी झोपड़ी वापस दे दी। तो यह प्रकार यह रहा कहानी, एक आदर्शवादी कहानी रहा। सबको यहाँ से एक दिन मर के जाना ही है, तो अच्छे से रहिए और जो बहुत आप बुरा करेंगे या बहुत अच्छा करेंगे तो भी आपको यहाँ से एक दिन जाना ही है। तो लोग आपको एक थोड़ा ठीक ठाक अंदाज में याद करें कि आप एक अच्छे व्यक्ति थे, इसलिए आप जानबूझ के तो गलत ना करें, जानबूझ के गलत ना करें और अनजाने में गलती हो जाए तो कोई बात नहीं, जब भी गलती का एहसास हो उसे ठीक करने का प्रयास करें। तो ये कहानी कैसी लगी कमेंट के माध्यम से बताइए। मिलते हैं नए वीडियो में नई कहानी के साथ। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो। कमेंट जरूर करना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, कमेंट करना भी ना भूलें। मिलते हैं नए वीडियो में। मैं आपका दोस्त अवनीश।